यहाँ पर हमें फाइंड करना है लेटरल और curved surface area of a closed cylindrical petrol storage tank that is 4.2 metre in diameter and 4.5 metre high. तो यहाँ पर पहले तो गिवन इंफॉर्मेशन लिख देते हैं जो क्लोज्ड सिलेंड्रिकल स्टोरेज टैंक की है। ओके, तो गिवन है डायमीटर 4.2 मीटर, तो रेडियस क्या होगा, क्योंकि हमें रेडियस की ज़रूरत पड़ती है तो रेडियस इसका हाफ हो जाता है, डायमीटर का हाफ रेडियस होता है 2.1 मीटर। हाइट गिवन है एच दैट इज़ 4.5 मीटर। हमें फाइंड करना है curved surface area of this tank. Okay, तो देखो कर्व्ड सरफेस एरिया को लेटरल सरफेस एरिया भी कहते हैं, है ना। क्यों? क्योंकि जो सिलेंडर होता है इसमें जो ये कर्व्ड वाला पोर्शन होता है, कर्व्ड मोड़ा, मोड़ा वाला पोर्शन होता है, ये खड़े में होता है, है ना, ये वर्टिकल, तो इसलिए इसको लेटरल सरफेस एरिया भी कहते हैं और कर्व्ड सरफेस एरिया भी कहते हैं। तो कर्व्ड सरफेस एरिया हो जाएगा, मतलब फर्स्ट पार्ट है ये, curved surface area of the cylinder. Formula है two pi R H, two into pi की वैल्यू twenty two upon seven, R है टू पॉइंट वन और हाइट है फोर पॉइंट फाइव। ये कटेगा ज़ीरो पॉइंट थ्री, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये नाइन हो जाएगा, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस दूनी चौवन, और इतना मीटर स्क्वायर आ चुका है इसका आंसर। ओके, अब इसके सेकंड पार्ट पे आते हैं। यहाँ क्वेश्चन में लिखा है how much steel was actually used if one twelfth of steel you actually used was wasted, यानी जो टोटल स्टील था उसका एक बटे बारह हिस्सा जो है वन ट्वेल्थ वेस्ट हो गया है, कुछ कटिंग कटाई छटाई में वेस्ट हो गया होगा। तो एक्चुअल में कितना स्टील यूज़ हुआ इस टैंक को बनाने में। और ध्यान रखना टैंक में केवल कर्व्ड सरफेस एरिया नहीं बना है, कर्व्ड सरफेस एरिया निकाला तो है हमने, लेकिन इसमें ऊपर और नीचे क्योंकि क्लोज्ड बना है ना, तो स्टील यहाँ भी लगा है यहाँ भी लगा है, तो बेसिकली हमने टोटल सरफेस एरिया फाइंड करना है इस टैंक का, तब हमें पता चलेगा कि कितना एरिया एक्चुअल में यूज़ हुआ है। I mean to say total surface area निकाल के टैंक का एरिया पता चलेगा, तो उसके बाद हम कैलकुलेशन करेंगे कि कितना स्टील यूज़ हुआ, वन ट्वेल्थ स्टील वेस्ट होने के बाद ये सिलिंड्रिकल टैंक बना। क्लियर बात समझ आ गई? कहने का ये मतलब है कि हमें टोटल सरफेस एरिया निकालना है सिलेंडर का। तो total surface area of the tank, तो इसका फॉर्मूला है two pi r into h plus r, ये फॉर्मूला होता है। वैल्यूज पुट करते हैं, two into twenty two point seven, R is two point one, H is four point five and R again two point one, ये सब हो गया, ये ज़ीरो पॉइंट थ्री आ गया और ये जो है यहाँ पर मल्टीप्लाई होके तीन दूने छः, छः दूने बारह, वन ये आ जाएगा इनको मल्टीप्लाई करके, और साथ में अब इनको प्लस करेंगे हम तो ये आ जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स। ओके, और अब ये मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा eighty seven point one two metre square. तो ये टोटल टैंक का सरफेस एरिया है, टोटल सरफेस एरिया है इस टैंक का। अब मान लेते हैं कि जो स्टील यूज़ हुआ वो एक्स मीटर स्क्वायर है, so let x metre square steel was used. तो देयरफॉर एक्स तो टोटल स्टील यूज हुआ और वेस्ट कितना हुआ इसका बारहवां हिस्सा, और वेस्ट होने के बाद ये हमें मिला, जिससे कि मतलब वेस्ट होने के बाद जो एरिया है वो टैंक का एरिया है, तो ये हो जाएगा eleven x upon twelve is equal to eighty seven point one two, और यहाँ से एक्स आ जाएगा eighty seven point one two into twelve upon eleven, और अब कैलकुलेट करेंगे यहाँ पे तो ग्यारह से कटा, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, एक सौ एक, ग्यारह नब्बे निन्यानवे, और ये टू हो जाएगा, और फिर ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करेंगे हम स्क्वायर, और ये हमारा फाइनल आंसर है। ओके, तो आई होप ये सोल्यूशन आपको समझ आ गया होगा।